हेलो दोस्तों तो दोस्तों क्या आपको भी अपने घर पे मक्खन और घी निकालने में दिक्कत होती है या बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है? तो अब आपको बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगी। आप इस वीडियो को देखिए, पूरा देखिए। बहुत अच्छे अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने शेयर किए हैं इस वीडियो में, जिससे आप अपने घर पे मिनटों में बहुत ही बढ़िया वाला मक्खन और घी बना के तैयार कर सकते हैं। एकदम ताज़ी शुद्धता की गारंटी, एकदम प्योर। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा घी भी बना हुआ है, दानेदार, ये देखिए। और मैं पंद्रह दिन की मलाई स्टोर करके घी बनाती हूँ। आप कम या ज़्यादा से भी बना सकते हैं। घी और मक्खन हर किसी को पसंद होता है और अगर ये घर पे बनाओ ना तो फिर खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ ये आप वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये मेरे ये पंद्रह दिन की मलाई है और इसको मैंने पाँच छः घंटे पहले ही फ्रीजर से निकाल के रख दिया था। अब ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ गई है। अब हम क्या करेंगे, चम्मच की हेल्प से इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए जैसे मौसम चेंज होता है ना, सर्दी से गर्मी या गर्मी से सर्दी, उस टाइम पे मक्खन बनाने में थोड़ा सा डिफ़िकल्टी होती है। तो अभी क्योंकि थोड़ा थोड़ा सर्दी का थोड़ा थोड़ा गर्मी का मौसम है, तो हम क्या करेंगे, गुनगुना पानी लेंगे। ना बहुत ज़्यादा गर्म पानी लेंगे, ना एकदम ठंडा। ये मैंने आधा गिलास गुनगुना पानी लिया है, जो छोटी वाली गिलास होती है ना वो। और ये हमने ले लिया ब्लेंडर। आज हम ब्लेंडर से बनाएँगे। इसको भी मैंने हल्का सा गर्म पानी डाल दिया ब्लेंडर पे भी, ताकि इस पर बहुत ज़्यादा मक्खन वगैरह चिपके ना। और अब इसको लगातार दो तीन मिनट के लिए फेंटेंगे। मैक्सिमम आपको दो से ढाई मिनट ही लगेंगे और आपका देखिए कितना बढ़िया, आपके देखते देखते ही आप देख सकते हैं कितना बढ़िया मक्खन बन जाएगा। अभी ये कितना लिक्विड ही है, देखिए बिल्कुल पानी पानी सा दिख रहा होगा ना आपको, छाछ जैसा। लेकिन धीरे धीरे ये गाढ़ा होता जाएगा व्हिप क्रीम की तरह से। और जब ये जैसे जैसे गाढ़ा होगा ना तो थोड़ा सा ब्लेंडर को चलाने में डिफ़िकल्टी भी होगी। ये देखिए एकदम व्हिप क्रीम की तरह से, जैसे आइसक्रीम वगैरह बनाते हैं ना, उसकी क्रीम की तरह से देखिए अब इसका टेक्सचर हो गया। मैं ब्लेंडर लगातार चलाए जा रही हूँ। आप बीच में कुछ सेकंड के लिए बंद भी कर सकते हैं अगर आपकी मशीन गर्म हो जाए तो। और बस अब आधी मिनट में ही मक्खन निकल जाएगा इसमें से। टेक्सचर आने लग गया है, ये देखिए। तो जितना भी इसमें दूध या पानी जो भी कुछ होता है ना, वो सारा सेपरेट हो जाएगा और मक्खन मक्खन अभी ऊपर आ जाएगा। तो दो मिनट भी नहीं हुए हैं मुझे देखिए ब्लेंडर को घुमाते हुए।
तो समय हमें सिर्फ दो से ढाई मिनट का लगा और देखिए मक्खन हमारा बनके तैयार भी हो गया। सेम इसी तरीके से आप जो बीटर वगैरह होते हैं ना, उससे हाथ से भी मक्खन निकाल सकते हैं, नहीं तो आप मिक्सी के जार में भी मक्खन बना सकते हैं। बस जैसे मैंने आधा गिलास गुनगुना पानी डाल के मिक्स कर दिया था ना मलाई को, उसी तरह से आप भी मिक्स करके थोड़ा थोड़ा जितना आपके जार में आ जाए उतना पोर्शन डाल के मक्खन निकाल सकते हैं। बस कुछ नहीं डालना अब आपको इसमें, ना गर्म पानी डालना है, ठंडा पानी, कुछ नहीं डालना है। कई बार क्या होता है, बहुत से लोग बहुत ज़्यादा पानी भर देते हैं मलाई के अंदर, तो फिर उसमें डिफ़िकल्टी होती है मक्खन निकल निकलने में। तो मक्खन ऑलमोस्ट हमारा निकल के तैयार हो गया है। आप देख ही सकते हैं दूध पूरा अलग अलग आपको दिख रहा होगा, मक्खन भी बिल्कुल अलग हो गया है निकल के। ये देखिए, दिख रहा है कितना दूध दूध अलग अलग देखिए ऊपर ऊपर सारा मक्खन है और नीचे सारा दूध आया हुआ है। और ये एक लीटर दूध निकल जाता है इतने में। मेरे पंद्रह दिन की जो मलाई होती है ना, मैं इससे दही जमा देती हूँ, नहीं तो फिर पनीर बना लेती हूँ, बहुत अच्छा पनीर बन जाता है। अब ब्लेंडर को देखिए, हमने पहले थोड़ा सा गर्म पानी डाल दिया था ना, तो इस पर बहुत ज़्यादा ही मक्खन नहीं चिपकता है, ईजिली उतर जाएगा अभी ये। इसको आप गर्म पानी में पहले जब थोड़ा सा जो आपको बटर दिखाई दे रहा है ना मक्खन, ये निकाल के गर्म पानी में धो लीजिए तो आसानी से साफ़ हो जाएगी। तो बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगी है और कितना बढ़िया मक्खन देखिए निकल के तैयार हुआ है। तो मैं एक बार मशीन साफ़ कर लेती हूँ। बहुत से लोग ना मलाई में जामन लगा के भी मलाई को स्टोर करते हैं तो फिर वो छाछ बन जाती है। मैं इसमें जामन नहीं लगाती हूँ, बाद में मैं इसको दही की तरह जमा लेती हूँ, नहीं तो इससे पनीर बना लेती हूँ। तो आपको जो जैसे पसंद है आप वैसे इसको रख सकते हैं। और अब दूध में से मक्खन को अलग कर लेंगे। और क्योंकि हमने फ्रीजर में रखा था ना, तो बिल्कुल किसी तरह की कोई स्मेल नहीं है इसमें। और ये जो इतना मक्खन निकला है ना, इसमें आराम से एक किलो के जितना हमारा घी भी निकल जाएगा। अभी मैं आपको घी भी निकालना बताऊंगी। तो पूरा गोला गोला से मैंने बना दिया है और जो ये दूध है इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसको गर्म करके इसको जमा लेंगे। मेरा एक लीटर का ही देखिए भिगोना है, पूरा भर गया। और अब इस बटर को हम दो तीन बार ठंडे पानी से, जो रूम टेम्परेचर का पानी होता है ना, उससे धोएंगे। अब हम गुनगुना या गर्म पानी नहीं लेंगे, नहीं तो हमारा जो ये मक्खन है ये मेल्ट होने लग जाएगा। अब बिल्कुल टैप का या फिर नॉर्मल जो आप आरओ वगैरह का पानी पीते हैं उससे इसको धोइए।
और बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आप ठंडे पानी का भी यूज कर सकते हैं। तो दो बार पानी से धोने के बाद एकदम फ्रेश हमारा मक्खन निकल के तैयार हो गया है, ये देखिए। तो चलिए अब इससे हम घी बना लेते हैं। आप चाहें तो इसको चार पाँच दिन के लिए स्टोर करके मक्खन की तरह भी यूज कर सकते हैं और चाहें तो इससे घी भी बना सकते हैं, तो जो आपको पसंद हो। और ये जो मक्खन है ना फ्रेंड्स, इसमें ना तो पपड़ी वगैरह बहुत ज़्यादा है, ना इसमें दूध छाछ वगैरह, मतलब कुछ नहीं है। ये बहुत अच्छा मक्खन जो निकला है हमारा और इससे घी भी फटाफट से बन के तैयार हो जाएगा। तो पहले इसको पूरे को मेल्ट होने देंगे और सिर्फ तीन चार मिनट लगेगी इसको बनने में। आपको अगर लग रहा है कि आपके जो मक्खन है इसमें बहुत ज़्यादा पपड़ी या फिर छाछ या दूध वगैरह है, तो आप क्या करें, एक बार इसको मेल्ट करके ठंडा करके इसको फ्रिज में रख दें और जब ये हल्का जम जाएगा तो आप इसके बीच में एक चम्मच वगैरह से होल करके सारी पपड़ी और पानी को निकाल सकते हैं। लेकिन मेरे इस मक्खन में बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है पपड़ी वगैरह, तो मैं इसका डायरेक्ट घी बना दूँगी। गैस की फ्लेम का मैं हाई पे करके इसको पकाऊँगी क्योंकि मैं सामने ही खड़ी होकर इसको बना रही हूँ। और अब देखिए कुछ इस तरह का ये झाग झाग सा आपको दिख रहा होगा ना, और विद इन थर्टी सेकेंड अब इसमें से आपको घी दिखने लगेगा। नीचे से मैं इसको चलाए जा रही हूँ ताकि बिल्कुल भी नीचे से ना जले, क्योंकि थोड़ी बहुत पपड़ी होती है ना वो नीचे जलने लग जाती है, मतलब नीचे लगना स्टार्ट हो जाती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि तीस ही सेकंड में अब इसमें से घी दिखने लगेगा आपको। अभी कैसा झाग झाग सा दिख रहा था ना, और अभी आप देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है फ्रेंड्स ये देखने में भी। और इसका थोड़ा सा जो येलो कलर है ना, क्योंकि ये पैकेट वाला हमारा दूध है इसलिए थोड़ा सा इसका कलर डार्क है। आप अगर भैंस का दूध लेते हैं ना तो इतना ज़्यादा येलो कलर नहीं आएगा। गाय के दूध में तो थोड़ा सा येलो ही कलर आता है घी का और मक्खन का। और बस घी बनके तैयार हो गया। मैं गैस को बंद कर दूँगी क्योंकि ज़्यादा इसको बिल्कुल भी पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको हल्का ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसको छानेंगे। ये देखिए। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की जो ये वीडियो है आपके लिए यूजफुल रहेगी और आप भी आसानी से अपने घर पे मक्खन या घी निकाल पाएंगे। बस कुछ एक बातों को आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि मैंने पहले बताया था। अब फ्लेवर के लिए ना मैं इसमें थोड़े से मेथी दाने डाल देती हूँ। ये मेरी मम्मी ने मुझे बताया, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप पूजा वगैरह के लिए या व्रत के लिए रखना चाहते हैं तो फिर कुछ भी ना डालिए, ऐसे ही आप इसको छान के स्टोर कर लीजिए।
अभी हल्का देखिए ठंडा हो गया है। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा ना, तभी हम इसको छानेंगे। आपको क्या करना है, मलाई को फ्रीजर में स्टोर करना है और मक्खन बनाने से पहले चार पाँच घंटे के लिए उसको बाहर निकाल के रख देना है। उसके बाद आप थोड़ा सा पानी डाल के मौसम के हिसाब से, जैसे अभी वाला जो मौसम है ना ना ज़्यादा सर्दी वाला ना गर्मी वाला, उसी के हिसाब से थोड़ा ही इसमें पानी डालिए। मैंने गुनगुना पानी आधा गिलास डाला था। ज़्यादा पानी डालने से भी कई बार क्या होता है कि वो बिल्कुल ही अलग टेक्सचर की हो जाती है हमारी मलाई और फिर उसमें से मक्खन बनने में बहुत दिक्कत होती है। और ये जमने के बाद देखिए कुछ इस तरह का हो गया है। कितना बढ़िया इसमें दाना भी दिख रहा होगा ना, एकदम दाना, दानेदार जिसको घी बोलते हैं, हमारे में दानेदार घी बोलते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ।